बार्दे टीम के स्टार बल्ले बाज युवराज सिंग की शादी को बस चन्द दिन ही बचे हैं भारते क्रिकेट टीम के साथ ही युवराज सिंग के फैन्स इस दिन का बेश सब्री से इंतजार कर रहे हैं युवराज सिंग 30 नमबर को ब्रिटिश मौरिशन एक्ट्रिस हेजल कीच के साथ शादी के बंधन में बंदेंगे युवराज और हेजल की शादी पंजाब के फथेगड साहिब गुरुद्वारा में होगी लेकिन आश्चर्य वाली खबर ये हैं कि पूर्व भारते करवाया है लेकिन युवराज ने कहा है कि वो इस शादी समाहरों में शिरकत नहीं कर पाएंगे दरसल युवराज सिंग की मा का देरों में आस था है लेकिन युवराज सिंग ने साफ कह दिया है कि यदि इस शादी में कोई देरा या धार्मिक गुरु जुडेंगे तो मै इसमें भाग नहीं लूँगा क्योंकि मैं सिर्फ भगवान में विश्वास करता हूँ, धार में गुरुओं में नहीं। लेकिन बताया जा रहा है कि योगराज सिंग दिल्ली में होने वाले कारेक्रमों में हिस्सा लेंगे। वहीं टीम इंडिया ने भी अपने स्टार ओल्राउंटर की शादी के लिए खास प्लैनिंग की है। टीम इंडिया के खिलाडी 29 नवंबर को शहर के दललित होटल में होने वाली यूवी की महन्दी रस्म में मौझूद होने का प्लान बना रहे हैं। इसके साथ ही हरबजन सिंग ने तो शादी में डान्स करने का भी प्लान बनाया है। इस शादी में प्रधान मंत्री नरेंदर मूदी और सचिन तैंदुलकर भी शामिल होंगे। आपको बता दे कि युवराज सिंग पहले पंजाबी रीती रिवासों के साथ 30 नमबर को चंडीगर में शादी करेंगे। इसके बाद 2 दिसम्बर को हिंदू रीती रिवास के नुसार गोवा में भी शादी रचाएंगे। इसके बाद दिल्ले स्थेत छतरपूर के फार्म हाउस में 7 दिसम्बर को दिस्टेप्शन का कारेकरम रखा गया है। तो 30 नमबर को युवराज सिंग हेजल के साथ शादी के बंधन में बन जाएंगे। फिलहाल उनकी शादी की तैयारिया जोर उपर है। देक्टर एडीब लाएव।